हरिओम प्रिय दर्शकों, आज हम बात करने वाले हैं कि आपके लाइफ में अब कुछ बड़ा होने वाला है। आपके लाइफ का गोल्डन टाइम चालू होने वाला है। वो कैसे होगा और कब होगा ये हम सब जानेंगे। तो वीडियो को लास्ट तक देखिएगा, क्योंकि यदि आप पहले ही वीडियो को छोड़ देंगे तो पूरी बात मालूम नहीं पड़ेगी और फिर कहीं ना कहीं कन्फ्यूजन रहेगा और लगेगा कि हमने बहुत सारी वीडियो देखी, जैसे उसी तरह इस वीडियो में भी हमें बताया गया, परंतु कुछ बदलाव हमारे लाइफ में नहीं हुआ। पूरा सुनिएगा, समझिएगा, उपाय भी हम जानेंगे, उसे भी करिएगा। तो आइए जानते हैं ये कब और कैसे होने वाला है। तो आप ये जानते ही हैं कि 30 अक्टूबर 2023 को राहु का और केतु का राशि परिवर्तन होने वाला है। परंतु इससे ज़्यादा बड़ी बात यह है क्योंकि देवगुरु बृहस्पति अभी तक राहु के साथ विराजमान थे, बैठे हुए थे और मेष राशि वालों को बहुत ज़्यादा समस्याएं कहीं ना कहीं दे रहे थे। मेष राशि वाले बहुत ज़्यादा परेशान थे। और एक चीज़ और बता दूं कि ये राशिफल आपके चंद्र राशि के आधार पे है। तो मेष राशि वाले जो अभी तक बहुत ज़्यादा परेशान थे, अब उनके जीवन में देवगुरु बृहस्पति बहुत बड़ा बदलाव करने वाले हैं, क्योंकि राहु अब राशि परिवर्तन करके मेष राशि से मीन राशि में चले जाएंगे। तो देखा जाए तो इससे देवगुरु बृहस्पति मुक्त हो जाएंगे। आपने पहले वीडियो दे, देखा होगा कि गुरु चांडाल योग, ये जो राहु और गुरु बैठे थे ये चांडाल योग बना के बैठे थे। देवगुरु बृहस्पति आपको आगे बढ़ाना चाहते थे, आपको उन्नति प्रगति देना चाहते थे, परंतु वो दे नहीं पा रहे थे क्योंकि राहु कहीं ना कहीं आपको भ्रमित कर दे रहे थे। तो यही कारण था कि देवगुरु बृहस्पति बहुत अच्छी स्थिति में होने के बाद भी आपको अच्छे रिजल्ट नहीं दे पा रहे थे। आपने संभव है कुछ वीडियो जब देवगुरु बृहस्पति का परिवर्तन हुआ उस समय आपने देखा होगा कि बहुत कुछ होने वाला है, परंतु अभी तक हुआ नहीं। उसका कारण यही था कि राहु के साथ युति थी। परंतु अब देवगुरु बृहस्पति पूर्ण रूप से तैयार हो चुके हैं आपके लिए 30 अक्टूबर से और 2024 में मई तक ये समय होगा जिस समय देवगुरु बृहस्पति आपको जो देना चाहते थे वो देंगे। क्या देंगे आइए जानते हैं। तो देवगुरु बृहस्पति आपके लग्न में ही बैठे हैं, मेष राशि में ही। तो ये यहाँ पर बैठ के और सीधी दृष्टि पंचम भाव में दृष्टि डाल रहे हैं, साथ में सप्तम भाव में भी डाल रहे हैं और भाग्य भाव में भी डाल रहे हैं। देवगुरु बृहस्पति की राशि भाग्य भाव में भी है और व्यय भाव में भी है, द्वादश भाव में।
तो देवगुरु बृहस्पति यहाँ पर विराजमान होकर, लग्न में विराजमान होकर आपके मान सम्मान में वृद्धि करेंगे। आप जो अभी तक निर्णय ले रहे थे वो कहीं ना कहीं गलत हो रहे थे। अब जो आप निर्णय लेंगे, जो आप सोचेंगे, समझेंगे, कोई डायरेक्शन आपको मिलेगा, वो सही डायरेक्शन मिलेगा, सही रास्ता मिलेगा। अब देवगुरु बृहस्पति आपको सही रास्ता दिखाएंगे जिससे आपके जीवन में उन्नति प्रगति हो सके, आपके मान सम्मान में वृद्धि हो सके। साथ में देवगुरु बृहस्पति आपको आरोग्यता भी प्रदान करेंगे। देवगुरु बृहस्पति पंचम भाव में दृष्टि डालेंगे तो यहाँ पर आपको संतान के प्रति जो समस्याएं चल रही थी वो दूर होंगी और जो लोग संतान की प्लानिंग कर रहे थे उनको अब संतान प्राप्ति होने के प्रबल योग बन जाएंगे। और यदि आपके संतान है तो उसके जीवन में अच्छी स्थिति बनेगी, उसको लाभ प्राप्त होगा, उसके जीवन में पॉजिटिव बदलाव होंगे। अब हम बात कर लेते हैं कि विद्यार्थी जो हैं उनको इसका लाभ मिलेगा, क्योंकि पंचम भाव में दृष्टि है। तो आपका मन अभी तक कहीं ना कहीं भटक रहा था, आप बहुत प्रयत्न कर रहे थे पढ़ाई लिखाई करने की, परंतु दोस्तों के साथ सोशल मीडिया आदि आदि जगहों पर आपका मन भटक जाता था, समय बर्बाद होता था। आप प्रयत्न तो करते थे पढ़ने के लिए, परंतु कुछ न कुछ ऐसी बाधाएं आती थी। अब पढ़ाई में मन लगेगा, या आप एडमिशन लेना चाहते थे कहीं अच्छी जगह में, तो अब मन मुताबिक जगह में एडमिशन भी प्राप्त होगा। साथ में बैंक बैलेंस में भी देवगुरु बृहस्पति अब वृद्धि करने वाले हैं। आपके बैंक बैलेंस में बहुत समय से रुकावट कहीं ना कहीं बनी हुई थी, तो पैसा आता तो था पर खर्च हो जाता था। अब देवगुरु बृहस्पति उसे कंट्रोल करेंगे और बचत करवाएंगे। साथ में दाम्पत्य जीवन में भी दृष्टि अर्थात सप्तम भाव में दृष्टि डाल के दाम्पत्य जीवन में जो अभी वाद विवाद, उलझने, आपस में मनमुटाव की स्थिति बनी हुई थी, उसे दूर करके और प्रेम की वृद्धि करेंगे। जो लोग पार्टनरशिप में व्यापार कर रहे थे वो भी बहुत ज़्यादा परेशान थे, उनको भी अब इससे मुक्ति मिलेगी और पार्टनरशिप में व्यापार कर रहे लोगों को अब धन लाभ होने वाला है और सपोर्ट भी मिलने वाला है। साथ में जो लोग विवाह करना चाहते थे उनके लिए भी अब विवाह के योग बनेंगे। देवगुरु बृहस्पति विवाह के योग तो बनाए हुए थे पहले से ही, परंतु अब रिजल्ट मिलेगा। अब आपका विवाह है, आपकी शादी निश्चित हो सकती है।
साथ में देवगुरु बृहस्पति आपके भाग्य भाव में दृष्टि डाल के आपके भाग्य को प्रबल करेंगे, जिससे रुके हुए काम, जो काम करने का आप प्रयत्न कर रहे थे, कुछ कुछ न कुछ बाधाएं आ रही थी, वो सब बाधाएं दूर करके और आपके भाग्य में वृद्धि करेंगे, जिससे हर एक काम आपके बनेंगे। साथ में द्वादश भाव के भी अधिपति देवगुरु बृहस्पति हैं, जो कि आपके प्रथम भाव में बैठे हैं। तो जो कोर्ट कचहरी के मामले थे, कहीं ना कहीं मेष राशि वालों को परेशान किए हुए थे, यात्रा करते समय भी समस्याएं आ रही थी, अब उनसे छुटकारा मिलेगा और कोर्ट कचहरी के मामलों में आपको विजय प्राप्त होगी और यात्रा लाभदायक सिद्ध होगी। देखा जाए तो देवगुरु बृहस्पति आपको हर एक तरह से अब लाभ देने वाले हैं। तो तैयार हो जाइए इनको प्राप्त करने के लिए। इसके लिए आप यदि कुछ उपाय हैं उन्हें भी करें तो और भी ज़्यादा प्रबल संभावना हो जाएगी कि आपको शुभ परिणाम प्राप्त हो। परंतु वीडियो को अभी तक लास्ट लास्ट तक देखिएगा, अभी छोड़िएगा नहीं। उपाय के रूप में एक तो आप हल्दी का चंदन लगा सकते हैं, केसर का चंदन लगा सकते हैं। केसर का लगाएं तो बहुत बढ़िया, नहीं तो हल्दी का लगाएं। भगवान नारायण की आराधना करें, भगवान नारायण के मंत्रों का, भगवान विष्णु के मंत्रों का, ओम नमो भगवते वासुदेवाय या ओम नमो नारायणाय या जो भी मंत्र आपसे बनता हो उसका जप करें। और देवगुरु बृहस्पति के मंत्रों का भी जप कर सकते हैं और पीली चीज चीज़ों का दान भी कर सकते हैं। प्रिय दर्शकों, सबसे बड़ी बात यही है कि आप भगवान नारायण की आराधना करिए। भगवान नारायण की जितनी ज़्यादा आराधना करेंगे, बड़ों का सम्मान करेंगे, उतना ही बेहतर परिणाम आपको मिलने वाले हैं। और महत्वपूर्ण बात यह है कि आप अपनी जन्म कुंडली में देवगुरु बृहस्पति की स्थिति जरूर देख लें, क्योंकि अभी मैंने जो बताया कि आपको रिजल्ट मिलने वाले हैं, ये बहुत हद तक डिपेंड करेगा कि आपकी जन्म कुंडली में देवगुरु बृहस्पति की स्थिति क्या है। यही कारण होता है कहीं ना कहीं कि आप वीडियो में देखते हैं और वैसा रिजल्ट आपको नहीं मिलता है। इसका कारण यही होता है कि देवगुरु बृहस्पति की स्थिति यदि आपकी जन्म कुंडली में ठीक नहीं है तो फिर आपको वैसे परिणाम नहीं मिलते हैं, विपरीत परिणाम भी मिलते हैं। तो फिर आपको लगता है कि ये वीडियो कहीं ना कहीं गलत है और हमको रिजल्ट नहीं मिल रहा है। तो अपनी कुंडली में देवगुरु बृहस्पति की स्थिति जरूर देख लें। वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद।